वक्त जब रात की काली चादर में था, चकमगाता हुआ एक दिया, वासना और हिंसा के हाथों पुझा, उसकी जोती मगर आज भी सबकी हाथों में है, हमसे वो जोती है पूछती, जो हुआ, क्यों हुआ? जो हुआ था, वो कब तक यूही आखिर होता रहेगा? मुझको तुम याद करते हो, बस इतना काफी नहीं है, वासना और हिंसा के इस गंद सहलाब को रोकना है तुमें, खुझ से पूचो के इसके लिए, तुमको करना है क्या, सबको करना है क्या? अफुआ, क्यूआ, क्यूआ. एंकोर होगा पारी इंडने काको स्थेट्डित श्रूरिण के बुख थे इंडने कुछ पीपथरों मुंड़े, सम लिए हुप अटने का लुखेए इन दिली को पीजिसेटरीव ए्टूरिखेए इन लुखेए हुआ है। तीन साल पे बरसी है बच्छी की और एक उसका दोसी छुट रहा है देश भी देश ते सब लोग रोड पे आ गए सारी सरकार हिल गई, कानून हिल गया कि नहीं अब लगा कि सब कुछ बदल जाएगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं, उतना घिनावना प्राट के बावजूद भी हमारा सिस्टम सबक नहीं लिया ऐसा तो केस हमने देखा ही ने कि इतने इंटरनेशनल लेबल का केस हो और सुप्रीम कोट में जाकर 19 महने से बंद पड़ा है कोई एक हमारी बेटी की बात नहीं है यह तो इसको पूरा भी सुझानता है कि एक केस कैसी है तो अब भी इसका कुछ नहीं हो रहा है तो आम केस है उनका क्या होना है तो अब हमें यहां पे डर लगने लगा है कि खहीं हमारी उमर ना खतम हो जाए इस फैसले के इंतजार में एक बेटी पैदा करना हमारा कसूर था कि हम भुगते हैं दर दर जा करके जितने भी हमारी बच्चियां के साथ हैसा हुआ है चाहे हमारे केस से पहले चाहे बाद में उन सबको इनसाफ मिले और जब तक नहीं इनसाफ मिलेगा मुझे मैं हर संभव कोसिस करूंगी और जब तक सरीम में जान रहेगी मैं लड़ते हैं कि बुगते हैं तक कि वाल टा है कि थरूंप कि भोगते ठेंहें लाव मश हुआ झाल झाल